आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास है कोई Redmi या फिर MI का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में App Vault को डिसेबल करना चाहते हैं तो जैसा कि देख सकते हैं, अगर आपका App Vault चालू होता है तो इस टाइप से आप जब अपने फ़ोन में स्क्रीन पर लेफ़्ट स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके एप्लीकेशन के शॉर्टकट्स और यहाँ पर कुछ न्यूज़ आती है। तो आप App Vault को अगर बंद कर देंगे तो ये यहाँ से हट जाएगा, ये ऑप्शन यहाँ पर बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर अब इस ऑप्शन को डिसेबल करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा home screen. Home screen option पे क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद डिफ़ॉल्ट लॉन्चर, होम स्क्रीन और एक ऑप्शन आपको मिलेगा माइनस वन स्क्रीन। तो माइनस वन स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं App Vault आपका चालू होगा, यानी कि सेलेक्ट होगा, या फिर इसे ऑन ऑफ करने का एक ऑप्शन आपको मिलेगा। और नीचे आपको मिलेगा, अगर इसकी जगह आप गूगल डिस्कवर लगाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप से गूगल की न्यूज़ आएगी यहाँ पर। और अगर आप चाहते हैं इसे बंद करना तो नन ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और देख सकते हैं अब स्लाइड करने से यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, आपकी जो माइनस वन स्क्रीन है वो बंद हो जाएगी। तो इस तरह से App Vault को Redmi phone में डिसेबल कर सकते हैं या फिर बंद कर सकते हैं। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में आने के बाद सर्च करेंगे App Vault, या फिर आप सर्च करिए होम स्क्रीन। उसके बाद होम स्क्रीन पर आकर माइनस वन स्क्रीन पे क्लिक करके अगर आपका App Vault सेलेक्ट होगा तो गूगल डिस्कवर सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर नन ऑप्शन को सेलेक्ट करके इसे डिसेबल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।